प्रदान मंत्री जोर्जिया मैलोनी की तरफ से आया हर तरफ चाक या क्या ट्वेटर क्या फेस्बुक और क्या इंस्टाग्राम हर तरफ इस वीडियो के ही चर्चे होने लगे जिसमें प्रदान मंत्री मोदी और जोर्जिया मैलोनी दोनों ही बेहद खुश नजरा रहे वैसे ये पहला मौका नहीं जब मैलोनी ने मोदी के साथ सल्फी ली हो इससे पहले भी वैसा कर चुकी है और इसकी चर्चा सोशल मीडिया में पहले भी खूब रही थी वहाई प्रदान मंत्री मोदी ने G7 समिट में आमंत्रित करने को लेकर भी मैलोनी को धन्यवाद अदा किया प्रदान मंत्री ने अपने इस दोरे के दोरान कई राश्टरा ध्यक्षों से द्वीपक्षिय मुलकाद भी की और चर्चा भी की गई जिसमें यूक्रेइन के राश्टरपती जैलिंस की भी शामिल है उनसे भी उन्होंने बात की सवाल ये कि मेलोडी टीम की चर्चा हर तरफ इतनी आखिर है क्यों क्या है इसके कारण क्या है माईने दरसल आपको बता दें कि भारत और इटली के बीच राजनेतिक समंद 1947 में स्थावित हुए और मार्च 2023 में भारत और इटली ने अपने समंद्धों को सामरिक साजेदारी तक बढ़ा लिया साल 2022-23 में दोनों देशों के बीच 14.25 बिलियन अमेरिकी डॉलर का द्विपक्षी वियापार हुआ जो ये बताने के लिए काफी है कि दोनों एक दूसरे के लिए कितने एहम हो चुके हैं और कितने अच्छे साजेदार हैं वर्तमान में परिस्थितिया हैं वो दोनों देशों के बीच समंधों का एक नया अध्याय हैं G7 शिकर समेलन के दोरान प्रधान मंत्री मोदी ने अपनी समकक्ष मैलोनी के साथ दोनों देशों के बीच द्वी पक्षी रणनीतिक साजहदारी की प्रगती की समिक्षा भी की है ऐसा ये माना जा रहा है कि भारत के प्रती इटली के मजबूत सयोग से भारत यूरोप आर्थिक गल्यारे में हिंदुस्तान की धमक आने वाले दिनों में और बढ़ेने वाली है पियम मोदी ने दक्षुनी इटली के अपूलिया की एक दिवसी यात्रा के आखिर में शुक्रवार को मैलूनी से मलाकात की इस दोरान उन्होंने जी सेवन शिकर समेलेन में आमंतरित करने के लिए इटली की प्रधान मंतरी को धन्यवाद भी दिया विदेश मंतराले ने बैठा के बारे में जो विग्यप्ती जारी की है उसमें ये कहा गया कि नेताओं ने खुले और मुक्त हिंद प्रिशांत क्षेत्र के लिए अपने साजहाद दृष्टिकोंड को पूरा करने की प्रतिबधिता जहर की है और भारत पश्टिमेशिया यूर्प आर्थिक गल्यारे पर भी चरचा की गई है बताएं कि भारत पश्यमेशिया यूरोप आर्थिक गलियारा यानि कि आईम एसी परियोजना के तहट सौधियारा भारत अमरिका और यूरोप के बीच एक विशाल सड़क रेल मार्क और पोत परिवहन तंद्र की परिकल्पना की गई है ताकि एशिया पश्यमेशिया और भी है जिसमें सांस्कृतिक और एतिहासिक संबंद, राजनेतिक संबंद, आर्थिक और रणनीतिक फैक्टर भी शामिल है प्यम मोदी ने अपने इटली दौरे को लेकर कहा कि उन्हें इस बात के खुशी है कि लगातार तीसरे कारेकाल में उनकी पहली यात्रा G7 शिकर सम् हवा देने के लिए प्रतिबदता दोनों देशों ने जहिर की है भारत और इटली के भी जो राजनेतिक संबंध 1947 में बने थे जिसके बाद पहले प्रधान मंत्री पंडित जवाहर लाल नहरू ने 1913 और 1955 में इटली का दौरा भी किया था इसके बाद दोनों देशों के ली हैसी मामले को लेकर अगस्ता वैसलेंड मामले को लेकर हेलिकॉप्टर सौधे को लेकर विवाद दोनों देशों के बीच बना और कलवाहट भी देखी गए 2012 में इटालियन मरीन के दो जवारों ने भारती मच्वारों को डाकू समझ कर गोली मार दी थी वो मामला भी दोनों करवाहट को भुलाकर भारत और इटली अब एक साथ हैं दरसल इटली और भारत के बीच मजबूत आर्दिक साज़िदारी है पीम मोदी के स्यात्रा से इसमें और इजाफा होने की पूरी संभाव ना है इटली में भारती निवेश लगभग 400 मिलियन अमरिकी डॉलर होने का अनुमान भीज़ जताया किया है बताते हैं कि भारत में 700 से ز insead कि अताबली कमपनिया हैं जिसमें 50's कारीब लोगों को रोजगार मिलता है और कुल खरूबार की बात करें बात करें है तो 9.7 बिलियन यूरो है भारत में काम करने वाली प्रमुकिताबली कमपनियों की बात क इससे व्यापार के क्षेत्र में दोनों देशों के बीच व्यापार के क्षेत्र में तेजी आने की उम्मीद भी जताई गई है